मेरा चल रहा था और इस वीडियो के साथ ये दिन खत्म होता है तो मैं बहुत जगहों पर जाने के बाद फाइनली काब्रिवार रिजॉट में चेक-इन करने वाली हो और यहाँ पर रात बिताने वाली हो ये पिनुर्सला में है और शिलॉंग से डॉकी जाते वक्त लोगों का फेवरिट स्पॉट है फोर डाइनिंग मैं यहाँ रुकी पर आप अगर यहाँ से गुजर रहे हैं तो यू किन ट्राइ देयर वेज इन नौन वेज रेस्टरॉंट वेज रेस्टरॉंट की बात करूं तो काफी क्राउड़ी होता है बहुत जादा भीड आती है दिन में यहाँ गाइस and it's separate from the resort also बट नौन वेज रेस्टरॉंट अब डिफिनिटली ट्राइ कर सकते हो गर आपको क्राउड को अवोइट करना है and नौन वेज रेस्टरॉंट means it serves both wedge and non wedge चलिए अब रेस्ट पर आती हूँ आपको पूरा रेस्ट घुमाती हो तो प्राकृतिक अनुभवों की दुनिया प्रामानिक्ता का स्वाद आराम का एक स्पर्ष जो बहुत परिचित लगता है काब्री वोर रेस्ट में आपका स्वागत है घर से दूर आपका प्रीमियम घर जी हाँ ऐसा ही ये लोग कहते हैं और सच बताओं तो मुझे यहाँ रेस्ट करके यहाँ स्टे करके बिलकुल ऐसा ही फील हुआ जब आप रूम देखोगे न गाइस यू विल बी शॉक्त मुझे भी ऐसा नहीं लगा था कि इतना अच्छा प्रीमियम रूम मुझे मिलेगा रेट्स लाइक 3000 प्लस थे बट इन दाट रेंज मैं शिलॉंग में या कई जगों पर रुकी जहाँ पर मुझे इतना अच्छा रूम नहीं मिला रिजॉर्ट के पीछे में पूरी हर्याली है वादिया है जरने है वैलीज है आप जो भी बोल सकते हो एड रूम से भी ये व्यू मिलता है प्लस ये एक स्पेस है जो मैंने अभी आपको दिखा है यहाँ पर अगर आप ग्रूप में आए हो यू किन डाइन ऑलसो अगर आपको रात में बार्बीक्यू और थोड़ा सा डीजे बजा के डिस्कू करने का नाचने का मन है अगर उस केस में आपके पास एक बड़ा ग्रूप है आप ग्रूप में आए हो तो एक बार्बीक्यू करना थोड़ा गाने वाने करना वो आपको काफी अच्छा लगेगा क्योंकि मैंने ऐसा देखा कि एक ग्रूप ऐसा कर रहा था यह लोग उस टाइम पे आपके लिए बूफे एड जो फूड है वो रेस्टरांट से बाभीक्यू के पास भी अरेंज कर देते हैं विच इस ड़न इन फ्रॉंट आफ द एंट्री गेट चोहिन का रेसेप्शन का गेट है प्लस बालकोनी में बिलकुल शीशे के वोल्स है तो आपको रूम से भी यही नजारा मिलता है बाहर में कॉफी टेबल है जहां हमने सुबह में कॉफी चाय पिया तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या बोलते है काबरिवार वाले अपने होटल के बारे पे तो देवदार की पहाड़ियों की चोटियों और मेघाले के प्राकृतिक परिद्रिश्य के बीच इस्थित इनका धूबदार पहाड़ी स्थान उष्निकटी बंधिये जंगल का सबसे सुन्दर द्रिश्य पेश करता है इनका आधोनिक, परिश्कृत और समकालीन होटल उन यात्रियों के लिए डिजाइन किया गया है जो लाड़ प्यार और आराम की तालाश में है पिलकुल मेरी तरह इनकी परियावरन अनुकूल प्रथाएं यह सुनिश्चित करती है कि इनके महमान मनुश्य और प्रकृती के बीच की दूरी को पाठ कर भूमी और इसके लोगों से चुड़े यहां कि सर्विस की बात करूँ गाइस तो हमें थोड़ा एसी में ऐसा लगा कि उसका उपर का जो फिल्टर है वो खुला हुआ था इनकी जो एसी है वो होट अन कूल दोनो ही केसे में काम करती है तो हमने कुछ टाइम पर होट मोड में उस एसी को चला आया and such में it worked हमारे रूम को पूरा गर्म कर दिया उसने सो सर्विस की बात में आती हूँ तो सर्विस भी बहुत अच्छी लगी मुझे यहां की प्लेस रात में हमने यहां के जो नॉन वेज रेस्टरॉंट है उसमें डाइन भी किया वेज रेस्टरॉंट युशली जल्दी क्लोस हो जाता है and that is basically for the ongoing tourists जो वहाँ पर दिन में रुकते हैं होल्ट करते हैं फ्रेशन अप होते हैं and lunch करते हैं दिनर करते हैं यह snacks लेते हैं so I would suggest अगर आप यहां रुक रहे हो then you should definitely visit the non-wedge restaurant APR जिसमें मैं अभी जा रही हूँ and it's you can see connected from the resort also so घाटियों और जहर्नों के ग्रामिन परे द्रिश्य का शानदार द्रिश इनके शानदार और अरामदायर कमरों में मानक के रूप में आता है साधी, सहत सुरची पून आंतरिक सज्जा और तुर्टिहीन सेवा इसमें इनके जानकार दारबान की सहायता भी शामिल है काब्रिवार रिजॉट एक ऐसी जगह है जो आधिनिक और समकालिन स्पर्ष के साथ अच्छे पुराने दिनों की यादों को संजोती है प्रत्य एक सीजन काब्रिवार रिजॉट में परिवार और दोस्तों के लिए अध्वितिय सरल आनंद लाता है जो जीवन भर की छुट्टियों का अनुभव करने के लिए यात्रा करते है संपत्ती में सुरक्षा के साथ परियाप्त कार पार्किंग की जगे भी है इनके कमरे अत्याधुनिक, आधुनिक सुविधाओं से सुचसजित है जो आराम को एक नए अस्तर के अनुभव तक ले जाते है और गेस्ट को यह सांत्वना और शान्ती पाने में मदद करते है जिसकी हम शहरी जीवन की आपधापी में तलाश कर रही है जिसकी हम शहरी जीवन की आपधापी में तलाश कर रही है